आप देख रहे हैं SKK NEWS SKK NEWS में आपका स्वागत है मैं अंजली दिन भर की बड़ी खबरों के साथ बेतिया है लोगसभा चुनाव के मद्दे नजर बेतिया में वाहन चेकी गभियान चलाया जा रहा है इस दोरान पुलिस ने दू जगहों से वाहन जाँच करते हुए लाकों रीपे बरामत किये एस पी शिव कुमार राउ ने बताया कि मुफसिल थाना क्षेत्र के करगहिया पंचायत के चेक पोस्ट चॉप पर चुनाव के मद्दे नजर बाहन चेकी गभियान चल रहा था इसी दौरान दो युवक बाइक पर सवार होकर पूर्वी करगहिया की तरफ जा रहे थे जिन्हें पुलिस ने रोका और वाहन की जाँच की वाहन जाँच के दौरान दोनों युवकों के पास से 8,50,000 रुपया बरामत किया गया चुनावों पर बरती जा रही सतर्प्ता वहीं गूसरा मामला मुफसिल थाना क्शेत्र के हरिवाटिका चौक का है जहां वाहन चेकिंग के दौरान एक युवक के पास से तकरीबन 1,77,000 रुपय बरामत किया बेतिया एसपी शिव कुमार राउ ने बताया कि चुनाव के दौरान इतनी बड़ी रकम का मिलना सामान्य नहीं है इसलिए तीनों युवकों से पूछताच की जा रही है इसके बाद ही साफ होगा कि यह पैसा कहां से लाया जा रहा था और कहां ले जा रहे थे इसके परिफाए किया जाता है इसके पास सही पायाना कि उचिता है